अलामुन अलाइकूम याली मदद मैं शबी जादी अलाइंस पूर्टबल जू में आपसे भी का स्वागत करता हूँ और आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये बहुत खास वीडियो है इसको आप जादे जादे देखिएगा और कबूतरों के साथ आपको वही करना है जो मैं आपको बता रहा हूँ देखिए जिस तरह गर्मी का वक्त है तो हर इंसान जो कबूतर है वो छट्टे उपर ही पालते हैं तो मैं आपसे कहना चाहता हूँ जो छट्पे कबूतर पालते हैं और मौस्टरी छट्पे ही कबूतर पलते हैं तो वहां पे पूरे दिन कड़ी धूप पड़ती है जिसकी वयसे कबूतर हमारा गर्मी में मानता है कबूतर अपने चोंच खोल के रखता है और जब कबूतर गर्मी मानेगा तो पानी जादे पिएगा और दाना जो है वो कम खाएगा तुमा आपको बताना चाहता हूं इन चीजों से आपको बचने के लिए आप अपने कबूतर की केर किस तरह करें आप अपने कबूतर के जाल में बाहर की साइड आप क्रोस वेंटिलेशन में फैन लगाईए पंखा जिससे पंखा चले और सारी गरम हमा बाहर निकालता रहे उससे क्या होगा जो कबूतर टंप्रेचर है वो मिंटेन रहेगा कबूतर जाल के अंदर हापेगा नहीं कबूत करते है अच्छी जांए आप जाल के अंदर कबूतर हाप जैता है तो फीट कम खाता है जिसकी वह से पानी ज्यादेता है जब पानी जादे पीता है तो बाड़ी की ऊट एनलजी फ़तम हो जाती है और कबूतर बिमारी तरफ हमारा जाने लगता है तो उस चीजसे बचने के के लिए मैं आपको दिखाता हूं कि हमने अपने कबूत्रों के लिए क्या कर रखा है क्रोस वेंटिलेशन में फैन लगा हुआ है जब गर्मी जादे बढ़ेगी और जब लू चलेगी तो हमें यहां पे हम कूलर लगाएंगे बागादा कूलर के पापने पीजन्स के लिए में कबूत्रों के लिए गर्मी के अंदर मॉश्यर भी पैदा करना पड़ता है अगर मॉश्यर नहीं है नमी नहीं है पानी की दूप के अंदर तो कबूतर हमारा बिमार होने चांद जादे हैं तो हम क्या करते हैं कितनी बार इस प्रे करते हैं पानी का और फैन चलाएते है तो चलिए आपको दिखाते हैं कि कभूतर में जो हमने फैन लगा रखा है क्रॉस वेंटिलेशन ओर पूरा एंड तक जा रहा है इसकी हवा और पूरा क्रोस वेंटिलेशन है तुम आपको दिखाता हूं क्रोस वेंडिलेशन क्या होता है यह आप देखिएगा सारे कबूतर हमारे एकदम रिलक्स बैठे हुएं कोई हापावा कबूतर नहीं है कोई गर्मी नहीं मान रहा है आप देख सकते हैं यह देखिएगा जाल के लास्ट में जो हमने क्रोस वेंडिलेशन का रखाव देख सकते हैं वहां से भी खुला हुआ है यहां से भी खुला हुआ है जो हवा वहां से आ रही है वो पूरी साइट से पार हो रही है इससे क्या होता है अंदर जो है गर्मी कबूतरों में जाल में नहीं बनी रहती और कबूतर हमारा एकदम गुटकता हुआ बिलुकूल एकदम रिलाक्स फील करता है और गर्मी महसूस नहीं करता यह आप देख सकते हैं यह होता है क्रोस वेंडिलेशन कभी भी आप जाल के गरण लगाते हैं कुछ लगाते हैं तो ऐसा नहीं होना चीGU कि अंदर रहा है उसमें भी बिमारी पहलते है उसमें आख भक्का बन जाता है तो जब भी आप जान्वरों में कबूतरों में आप अगर फेन लगाएं तो लोगत ना चीजिए आप देख सकते हैं महां से हवां यहां तक आ रही है और सारे जाल हमारे बीच में से आप देख सकते हैं कि सब बिल्कुल खुले हुए हैं और माशालला सारे कभूतर फिट बैठे हुए हैं कोई गर्म महसुस नहीं कर रहा है तो देखिए जिस तरह मैंने आपको दिखाया तो यह चोड़ी चोड़ी चीज़ें हैं अगर आप करेंगे तो इंशालला कभी आपके कभूतर बिमान नहीं पड़ेंगे और एकदम आपको किस तो हम्हें भी काफी गर्मी लगती हैं तो आप अलगए घरा इकापढ़ बैट हकुडा है to वह बी गर्मीזה मानता है तो जब कभूतर गर्मी मानता hep च्हां की तरफ बागता है जहां पर अच्छा होगी वहां पर जागे दानक आएगा और पानी तरफ जादे जाएगा अगर आप जाल के अंदर पूरी हवा पूरा मॉश्च्यर आप मेंटेन कगे रखते हैं तो कबूतर के ओपर कोई गर्मी कासन नहीं पड़ता कबूतर आपका बिमार नहीं होता है और दूसरी बात कभी भी आप जाहल बनाए तो आप धियान रखें कि जिस तरह से सूरज चoulder चाहिए उस तरफ फरंट होना चाहिए जाहल क और जिस तरह सूरज डूपता है तो बैक दिखनी चाहिए कि फरेंट में सूरज पढ़ना चाहिए जाल के ऊपर और बैक में जो है सूरज ड़लना चाहिए यह आप धियां लखना बहुत जरूरी और बहुत आइम बात बताईए आपको बागी आज मैं आपको दिखाना था क्रॉस वेंटिलेशन किस तरह होता है और क्या करना चाहिए जो आगे अभी घर्मी बढ़ेगी तो जम मॉश्यर कबूत्रों के लिए बनाना जरूरी होगा पानी अंदर जरूरी होगा कबूत्र में मॉश्यर पैता करना तो वह आपको वीडियो बना के दिखाई जाएगी इंशालला हम किस तरह मॉश्यर मेंटेन करते हैं तो आगे को जी वीडियो बनाए तो इंशालला हमक वीडियो बनेगी जिन जिन भाहियों नी मुझेutan बिदmillimeter लिए तो आज वीडियो में मअक्सद आप लोग जान चुके हैं चोटला मक्सद था तो आज के लिए इतना ही मैं शचुडभी जादी पाम मेंrosi